आज का टॉपिक है फिजियोलॉजी ऑफ रेस्पिरेशन, श्वसन की कार्य की। प्राणियों में विभिन्न शारीरिक क्रियाओं जैसे लोकोमोशन है, ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, इन सब के लिए निरंतर ऊर्जा की आवश्यकता होती है। प्राणियों में ऊर्जा की प्राप्ति जो है खाद्य पदार्थों के द्वारा की जाती है और इस ऊर्जा प्राप्ति के लिए खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण किया जाता है और ऊर्जा की निर्मुक्ति का ये जो पूरा प्रोसेस है ये श्वसन या रेस्पिरेशन कहलाता है और इस क्रिया में प्राय O2 का उपयोग किया जाता है और CO2 का उत्पादन होता है। जीएस कार्टर के अनुसार उच्च स्तरीय प्राणियों में श्वसन क्रिया निम्न अवस्थाओं में संपन्न होती है। पहला इसमें बाह्य श्वसन या एक्सटर्नल रेस्पिरेशन। बाह्य श्वसन में वे क्रियाएं सम्मिलित होती है जो श्वसन सतह एवं वातावरण के बीच जो गैस एक्सचेंज है उससे रिलेटेड होती है और इसमें मुख्यतः दो प्रावस्थाएं मिलती है। एक है अंतःश्वसन या इंस्पिरेशन। अंतःश्वसन में वायु को फेफड़ों में ग्रहण किया जाता है और दूसरा है बहिःश्वसन और एक्सपिरेशन। बहिर्श्वसन में वायु को फेफड़ों से पुनः वातावरण में निर्मुक्त किया जाता है। दूसरा जो प्रोसेस है वो आंतरिक श्वसन है। बाह्य श्वसन के दौरान ली गई ऑक्सीजन ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है, परिवहित होती है और ऊतकों में रक्त एवं अंतराली तरल के मध्य गैसों का विनिमय होता है। और तीसरा जो प्रोसेस है वो है कोशिकीय श्वसन या सेलुलर रेस्पिरेशन। कोशिकीय श्वसन में दो प्रावस्थाएं पाई जाती है। प्रथम प्रावस्था में कोशिका अंतराल तरल से O2 प्राप्त करती है और CO2 को निर्मुक्त करती है। और सेकंड जो प्रोसेस है, सेकंड जो प्रावस्था, उसमें कोशिका में ऑक्सीकरण एवं अनाक्सीकारी क्रियाएं होती है और इन क्रियाओं में ऊर्जा की निर्मुक्ति होती है और ये जो ऊर्जा है ये विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं में काम में ली जाती है। श्वसन के प्रकार आप जानते होंगे। ऑक्सीजन की उपलब्धता के आधार पर इसको दो भागों में हम लोग बांट सकते हैं। पहला है वायवीय श्वसन और दूसरा है अवायवीय श्वसन। उसके बाद में श्वसन अंग, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स। सबसे सरल प्रकार के जो प्राणी हैं प्रोटोजोन्स, उनमें शरीर की सामान्य सतह जो है वही एक प्रकार से श्वसन सतह का काम करती है और उसी के द्वारा गैसों का विनिमय होता है। लेकिन हम देखते हैं कि ऑर्गेनिक इवोल्यूशन या उद्विकास के दौरान जैसे जैसे प्राणियों में जटिलता आती जाती है वैसे वैसे जो इनका श्वसन तंत्र है उनमें भी संरचनात्मक और क्रियात्मक जटिलताएं या विशेषताएं विकसित हो जाती है।
और जो प्राणियों के मुख्य श्वसन अंग उनमें जनरल बॉडी सरफेस या सामान्य शारीरिक सतह है, गिल्स है, ट्रेकिया है, फेफड़े आदि होते हैं, जिनका हम थोड़ा विस्तार से अध्ययन करेंगे। पहला हम लोग लेते हैं शरीर की सामान्य सतह, जनरल बॉडी सरफेस। ये सबसे सरल प्रकार का जो है प्रोसेस होता है, सबसे सरल प्रकार के ये अंग समझे जाते हैं। और जैसे प्रोटोजोन्स है, स्पंजेज है, जेलीफिश है, कुछ रोटीफर्स है और छोटे छोटे कुछ कृमि हैं, जिनमें बाहरी जलीय माध्यम से O2 प्राणी में आती है और CO2 प्राणी से जलीय माध्यम में विसरित हो जाती है। इस प्रकार से एक प्रकार का प्रत्यक्ष श्वसन होता है। दूसरे हैं गिल्स। ये मुख्यतः जलीय प्राणियों में श्वसन का कार्य करते हैं और गिल्स जो होती है तंतुमय संरचनाएँ होती है और रक्त केशिकाओं के द्वारा इनमें रक्त की आपूर्ति की जाती है। और रक्त केशिकाओं में रक्त का प्रवाह गिल्स में होने वाले जल प्रवाह के विपरीत होता है, जिसके कारण गैसों का विनिमय आसानी से हो जाता है। गिल्स का आकार जल में उपस्थित ऑक्सीजन के ऊपर निर्भर करता है। यदि जल में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है तो गिल्स का आकार बड़ा हो जाता है और जल में O2 की मात्रा अधिक होने पर गिल्स का आकार छोटा होता है। और पेंदे में जो प्राणी रहते हैं उनमें गिल्स की जो सरफेस एरिया वो कम हो जाती है, जबकि तेज गति वाले जो प्राणी उनमें गिल्स का जो सरफेस एरिया वो अधिक होता है। और स्थिति के आधार पर गिल्स बाह्य प्रकार के हो सकते हैं और आंतरिक प्रकार के हो सकते हैं। उसके बाद में एयर ब्लैडर या वायु आशय, ये अनेक मछलियाँ हैं जिनमें ये पाए जाते हैं और जो उनकी आहार नाल होती है उसका जो एंटीरियर पार्ट होता है वहाँ के ये डेरिवेटिव होते हैं, जो एकल अवस्था में पाए जा सकते हैं या युग्मित अवस्था में पाए जा सकते हैं। और इनका मुख्य काम तो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर मेंटेन करने का है, लेकिन ये श्वसन में भी सहायक होते हैं। जो फाइजोस्टोमस जो मछलियाँ होती है उनमें वायु आशय न्यूमेटिक नलिका के द्वारा फेरिंग्स से जुड़ी रहती है, जबकि फाइजोक्लिस्टिस जो मछलियाँ होती है उनमें वायु आशय का फेरिंग्स के साथ कोई संबंध नहीं होता है। गहरे पेंदे में पाई जाने वाली मछलियों में भ्रूणावस्था में वायु आशय पाए जाते हैं, लेकिन वयस्क अवस्था में वायु आशय अनुपस्थित होते हैं। वायु आशय में न्यूमेटिक डक्ट के द्वारा वायु प्राप्त होती है और वायु आशय एक कॉन्स्ट्रिक्शन के द्वारा दो भागों में विभक्त हो जाता है। इसका जो अग्रभाग जो होता है वो गैस उत्पादन हेतु होता है और इस भाग में रक्त केशिकाओं का जाल पाया जाता है जिसे रिटे मिरिबिलिया कहते हैं। और जो इसका पश्च भाग होता है वो गैस के अवशोषण के लिए रूपांतरित हो जाता है।
और ये वायु आशय मेनली श्वसन और ध्वनि उत्पादन और सुनने के जो प्रोसेस है उससे रिलेटेड होते हैं। उसके बाद में ट्रेकिया। ट्रेकिया देहभित्ति के अंतर्वलन से बनने वाली रचना है। ये स्पाइरेकल के द्वारा बाहर खुलती हैं और ट्रेकिया भीतर की तरफ़ से क्यूटिकल के द्वारा रेखित होती है और ये शाखित और पुनर्शाखित होकर ट्रेक्यूल का निर्माण करती है। और ट्रेक्यूल जो है पतली पतली भित्ति वाली रचनाएँ होती है जिनमें गैसों का विनिमय होता है। ये रचनाएँ मुख्य रूप से कीटों में पाई जाती है और कई कीटों में ये वायु कोश में भी रूपांतरित हो जाती है। और अंतिम जो है वो फेफड़े हैं, जो अत्यधिक प्रत्यास्थ रचनाएँ हैं और मुख्यतः स्तनधारियों में ये मुख्य श्वसन रचनाएँ होती है, मुख्य श्वसन अंग होते हैं। और ये स्पंज के समान रचनाएँ हैं जो कई करोड़ों एल्वियोलाई की द्वारा बनी होती है, जिसका आगे भी हम लोग डिटेल में अध्ययन करेंगे। उसके बाद में श्वसन तंत्र के घटक, कंपोनेंट्स ऑफ़ रेस्पिरेटरी सिस्टम। स्तनधारियों में श्वसन तंत्र के मुख्य घटक निम्न है। पहला इसमें, जैसा कि चित्र में भी दिखाई दे रहा है, नासिका कक्ष, नेजल चैम्बर। बाह्य एवं आंतरिक नासा छिद्रों के मध्य का अवकाश नासिका कक्ष या नेजल चैम्बर कहलाता है और अधिकांश कशेरुकी प्राणियों में बाह्य नासा छिद्र खुले रहते हैं और स्तनधारियों में जो नेजल चैम्बर है वो मेजेथमॉइड जो उपास्थि है उसके कारण दाहिने एवं बाएँ जो अर्धांश है उनमें विभक्त होता है। अब नासिका कक्ष जो है उसका प्रत्येक जो अर्धांश है, प्रत्येक जो अप पार्ट है वो पुनः तीन क्षेत्रों में बटा रहता है। पहला वेस्टिबुलर क्षेत्र, यह नासिका कक्ष का सबसे अग्रभाग होता है जिसमें अनेक असंख्य रोम पाए जाते हैं और धूल के कणों और अवांछित पदार्थों को वायु के साथ जाने से रोकते हैं। दूसरा जो है वो रेस्पिरेटरी पार्ट है, श्वसन क्षेत्र है। यह क्षेत्र वायु के संवहन या कंडक्शन से रिलेटेड होता है और इस क्षेत्र में रक्त केशिकाएँ प्रचुरता प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, जिसके कारण ये क्षेत्र नम बना रहता है। और अंततः जो श्वसन श्वसित जो वायु है उसको ये गर्म करने का काम करता है। और तीसरा जो है संवेदी क्षेत्र है, सेंसरी पार्ट है, और यह क्षेत्र एथमोटर्बाइन संवेदी झिल्ली के द्वारा ढका रहता है, जिसे निडेरियन मेम्ब्रेन भी कहते हैं, और ये झिल्ली जो है गंध की पहचान करने में सहायक होती है। उसके बाद में सेकंड है ग्रसनी या फेरिंग्स। नासिका कक्ष अंत में ग्रसनी में खुलता है। स्तनधारियों में पैलेट के विकास के कारण नासिका मुख गुहा से पृथक रहता है। एम्फीबियंस में तालु के अभाव के कारण आंतरिक नासा छिद्र ग्रसनी के अग्रभाग में खुलते हैं और स्तनधारियों में तालु की उपस्थिति के कारण आंतरिक नासा छिद्र ग्रसनी के पश्च भाग में खुलते हैं। स्तनधारियों में श्वसन पथ एवं पाचन पथ एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। यह स्थल फेरिंजियल कियास्मा कहलाता है। फेरिंजियल काइस्मा का नियंत्रण एपिग्लोटिस नामक एक ढक्कन है, उसके द्वारा किया जाता है और एपिग्लोटिस के कारण भोजन के कण ट्रेकिया में नहीं जा पाते हैं। तीसरी रचना है लेरिंग्स। अधिकांश कशेरुकी प्राणियों में लेरिंग्स के द्वारा ध्वनि का उत्पादन होता है, अतः इसे साउंड बॉक्स भी कहते हैं। मनुष्यों में लेरिंग्स को एडम्स एप्पल या पोमम अडामी कहते हैं। स्तनधारियों में चार कार्टिलेज के द्वारा आलंबित रहती है, सपोर्टेड रहती है। थायराइड कार्टिलेज है, क्रिकोइड कार्टिलेज है और एरिटिनोइड कार्टिलेज है। स्तनधारियों में थायराइड और एरिटिनोइड जो उपास्थियां हैं उनके मध्य में दो जोड़ी स्वर रज्जु भी पाए जाते हैं। जो आगे के स्वर रज्जु होते हैं उनको फॉल्स वोकल कॉर्ड कहते हैं, मिथ्या तंतु कहते हैं, और जो पश्च जोड़ी जो होते हैं उनको वास्तविक स्वर रज्जु या ट्रू वोकल कॉर्ड कहते हैं। प्रत्येक वास्तविक स्वर रज्जु जो है वो पीले इलास्टिक तंतुओं की बनी होती है और ये तंतु म्यूकस मेम्ब्रेन के द्वारा आवरित रहते हैं, ढके रहते हैं। यद्यपि सभी स्तनधारियों में वास्तविक एवं मिथ्या स्वर रज्जु दोनों उपस्थित होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ अपवाद हैं। हाथी में मिथ्या स्वर रज्जु अनुपस्थित होते हैं, जबकि हिप्पोपोटेमस में वास्तविक स्वर रज्जु अनुपस्थित होते हैं। और मनुष्य में अगर देखें तो पुरुषों में स्त्रियों की तुलना में जो कंठ का आधार है वो बड़ा होता है महिलाओं की तुलना में। चौथी जो रचना है ट्रेकिया। ट्रेकिया को विंड पाइप कहते हैं, वायु पाइप भी कहते हैं, और ये एक नलिकाकार रचना है जो लगभग 12 सेंटीमीटर लंबी और 2.5 सेंटीमीटर व्यास की होती है और ये इसोफेगस के आगे उपस्थित होती है, जो कंठ से पांचवी थोरेसिक वर्टिब्रा तक फैली रहती है और वहां पर जाकर ये बाईं एवं दाहिनी प्राथमिक ब्रोंकाई में विभक्त होती है, जो अपने संगत फेफड़ों में प्रवेश कर जाती है। ट्रेकिया के अनुप्रस्थ काट में बाहर से भीतर की ओर चार जो इसमें लेयर पाए जाते हैं।
पहला जो है एडवेंसिया, दूसरा है जो हाइलाइन कार्टिलेज है, तीसरा सब म्यूकोसा और फोर्थ जो है म्यूकोसा। ट्रेकिया में हाइलिन कार्टिलेज की बनी हुई 6 से 20 अपूर्ण सी आकार की वलय पाई जाती है। ये वलय पृष्ठ सतह पर अधूरी होती है। वलय का अपूर्ण भाग इसोफेगस के सामने स्थित होता है। इस कारण भोजन निगलने के समय इसोफेगस में थोड़ा प्रसार हो जाता है। जिस स्थान पर ट्रेकिया प्राथमिक ब्रोंकाई में विभक्त होती है वहां पर आंतरिक सेतु पाया जाता है जिसे केरिना कहते हैं। इसका निर्माण अंतिम कार्टिलेज वलय के प्रसार से होता है। केरिना पर उपस्थित म्यूकस झिल्ली सर्वाधिक संवेदी सतह होती है जो कफ रिफ्लेक्स को प्रेरित करती है। पांचवा बिंदु है ब्रोंकाई। पांचवी वक्षीय कशेरुका के निकट ट्रेकिया बाईं एवं दाहिनी प्राथमिक ब्रोंकस में विभक्त हो जाती है, जो क्रम से बाएं एवं दाहिने फेफड़े में प्रवेश करती है। दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस वर्टिकल और शॉर्टर और अपेक्षा मोटी होती है और प्राथमिक ब्रोंकस में ट्रेकिया के समान अपूर्ण सी आकार के वलय पाए जाते हैं, एनुली पाई जाती है। प्राथमिक ब्रोंकाई के फेफड़ों में प्रवेश करने के पश्चात यह पुनः विभाजित होकर द्वितीय या लोबर ब्रोंकाई का निर्माण करती है। लोबर ब्रोंकाई पुनः विभाजित होकर तृतीयक या खंडीय ब्रोंकाई का निर्माण करती है, जो पुनः विभाजित होकर ब्रोंक्योल और टर्मिनल ब्रोंक्योल और रेस्पिरेटरी ब्रोंक्योल और एल्वियोलर डक्ट एवं एल्वियोलर सेक का निर्माण करती है। और संपूर्ण ट्रेकियल तंत्र में इस प्रकार के जो ब्रांचिंग होती है और पुनर् जो ब्रांचिंग होती है, री जो ब्रांचिंग होती है, उसकी चौबीस जनरेशन पाई जाती है, ट्वेंटी फोर जनरेशन पाई जाती है, जैसा कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। कार्य के आधार पे जो संपूर्ण श्वसन पथ है उसको दो क्षेत्रों में हम लोग बांट सकते हैं। पहला है कंडक्टिंग जोन और दूसरा जो है रेस्पिरेटरी जोन। कंडक्टिंग जोन या स्वहनीय, संवहनीय जो क्षेत्र है, यह ट्रेकिया के प्रारंभ से श्वसन ब्रोंकियोल या रेस्पिरेटरी जो ब्रोंकियोल है उसके प्रारंभ होने तक होता है और यहाँ पर किसी प्रकार का कोई गैसीय विनिमय नहीं होता है। और दूसरा जो रेस्पिरेटरी जोन है, जो श्वसन जोन है, जो चित्र में भी दिखाई दे रहा है, नीचे वाला जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र श्वसन ब्रोंकियोल से लेके अर्थात रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल से लेकर एल्वियोल तक फैला रहता है और इस क्षेत्र में गैसों का विनिमय होता है।
उसके बाद में है लास्ट रचनाएँ, लंग्स या फेफड़े। फेफड़े एक जोड़ी शंकुरूपी अंग होते हैं जो वक्षीय गुहा में उपस्थित होते हैं। ये एक दूसरे से हृदय एवं मीडियास्टिनम में उपस्थित रचनाओं के द्वारा पृथक रहते हैं। मीडियास्टिनम के कारण वक्षीय गुहा दो शारीरिक या एनाटॉमिकल रूप से पृथक कक्षों में विभक्त हो जाती है। प्रत्येक फेफड़ा दो सीरस झिल्लियों से आवरित रहता है, जिन्हें प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं। इनका बाहरी आवरण पेराइटल प्लूरा और भीतरी आवरण जो है विसरल प्लूरा कहलाता है। इन दोनों आवरणों के मध्य में प्लूरल कैविटी पाई जाती है और इस कैविटी में प्लूरा द्वारा स्रावित प्लूरा फ्लूइड उपस्थित होता है, जिसके कारण इस तरल के कारण फेफड़ों में प्लूरा के मध्य ग्रसण नहीं हो पाता है। लेकिन कई बार इसमें वायु भर जाती है, रक्त भर जाता है, ये एक प्रकार की पैथोलॉजिकल कंडीशन हो, होती है, जिनको जो है मेडिकल भाषा में न्यूरो न्यूमोथोरेक्स और हीमोथोरेक्स कहते हैं। दाहिना फेफड़ा बाएँ फेफड़े की तुलना में मोटा, चौड़ा एवं छोटा होता है, जबकि क्योंकि दाहिना दाहिनी तरफ डायाफ्राम कुछ ऊपर की तरफ वक्रित होता है। लोब्यूल्स एवं फिशर्स, प्रत्येक फेफड़ा एक या अधिक खांचों के द्वारा पिंडों में विभक्त होता है। दोनों फेफड़ों में एक ओब्लिक फिशर पाई जाती है। दाहिने फेफड़े में एक क्षैतिज खांच पाई जाती है और इस क्षैतिज खांच के द्वारा ऊपरी पिंड सुपीरियर लोब और इंफीरियर लोब में ये पृथक हो जाता है। दाहिने फेफड़े में क्षैतिज खांच के कारण मीडियन लोब भी निर्मित होता है। प्रत्येक पिंड पिंड में द्वितीयक ब्रोंकस की शाखाएँ प्रवेश करती है। इस प्रकार दाहिने फेफड़े में प्राथमिक ब्रोंकस विभाजित होकर तीन द्वितीयक ब्रोंकस का निर्माण करती है, जो अपने अपने फेफड़ों में प्रवेश कर जाती है। इसी प्रकार बाएँ फेफड़े में प्राथमिक ब्रोंकस विभाजित होकर दो द्वितीयक ब्रोंकस का निर्माण करती है और द्वितीयक ब्रोंकिस ब्रोंकस के विभाजन से तृतीयक ब्रोंकस का निर्माण होता है। और जनरली अगर हम देखें तो प्रत्येक फेफड़े में जो तृतीयक ब्रोंकाई है, टर्सरी जो ब्रोंकाई है, उनकी संख्या दस होती है। उसके बाद में पिंडिकाएं, लोब्यूल्स।
फेफड़ों के पिंडों का प्रत्येक जो ब्रोंकोपल्मोनरी जो खंड है छोटे छोटे कक्षों में विभाजित होता है, जिसे लोब्यूल कहते हैं। और प्रत्येक लोब्यूल प्रत्यास्थ संयोजी ऊतक के द्वारा आवरित रहता है, जिसमें लसिका वाहिनी, धमनिका है, सिरिका है एवं टर्मिनल ब्रोंकियोल की एक शाखा उपस्थित होती है। टर्मिनल ब्रोंकियोल पुनः सूक्ष्मदर्शीय शाखाओं में विभाजित होता है, जिनको रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल कहते हैं। जैसे जैसे श्वसन ब्रोंकियोल फेफड़ों में गहराई में धंसते जाते हैं, वैसे ही इनको जो रेखित करने वाली जो क्यूबोइडल एपिथेलियम है, उनका रूपांतरण जनरली सिंपल जो है स्क्वामोसस एपिथेलियम में हो जाता है। और श्वसन ब्रोंकियोल पुनः विभाजित होकर एल्वियोलर नलिका या एल्वियोलर डक्ट का निर्माण करती है और एल्वियोलर नलिका के चारों ओर एल्वियोली एवं एल्वियोलर सेक उपस्थित होते हैं। और ये जो एल्वियोलस है, इनकी भित्ति में दो प्रकार की न्यूमोसाइट कोशिकाएं पाई जाती है। टाइप वन एल्वियोलर कोशिकाएं होती है, टाइप टू एल्वियोलर कोशिकाएं पाई जाती है। Thank you.